दोस्तों जस्ट इमेजिन एक ऐसा पत्थर जिससे कोई भी चीज टच करने पर वो सोना बन जाता था, और तो और पत्थर जिसके पास रहेगा वो अमर हो जाएगा। कहानी की शुरुआत में हमें स्कारलेट नाम की एक रिसर्चर दिखाई जाती है। स्कारलेट ने बचपन से ये कहानियां सुनी थी कि एक ऐसा पारस पत्थर जिससे किसी को भी टच करने पर वो सोना बन जाता था और वो आदमी जिसके पास पत्थर होगा वो कभी मरेगा भी नहीं। लेकिन अब स्कारलेट को पारस पत्थर कैसे भी करके पता लगाना था, इसीलिए वो डायरेक्टली इराक की गुफाओं में चली जाती है, क्योंकि पुरानी किताबों में लिखा था कि वो पत्थर इराक की गुफाओं में मौजूद है। स्कारलेट ने वहां के एक राजा नाम के आदमी को पैसे दिए कि वो उसे गुफा में लेकर चले जाए, लेकिन उन्हें जल्द से जल्द अपना रिसर्च करके बाहर निकलना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट उन सारी गुफाओं को बंद करना चाहती है। गवर्नमेंट का ये प्रोसेस चालू ही होता है, यानी कि वो सारी गुफाएं कभी भी बंद की जा सकती थी। स्कारलेट तुरंत रजा के साथ उन गुफाओं में ढूंढने लग जाती है। वो दोनों काफी ज्यादा अंदर पहुंच गए थे। तभी स्कारलेट देखती है कि दीवार पर कुछ अलग ही लैंग्वेज में लिखा हुआ है। स्कारलेट उसे पढ़ नहीं पा रही थी। तभी उसे दीवारों के बीच कुछ अलग चीज दिखती है, जिसे कि स्कारलेट दीवारों से निकालने लगी थी। और अब स्कारलेट को एकदम शॉकिंग न्यूज पता चलती है। उसके अंदर से एक ऐसे जानवर का चेहरा निकला था जो पारस पत्थर से रिलेटेड हो सकता है। तभी अचानक से मिलिट्री वालों ने उस जगह को बंद करना स्टार्ट कर दिया था। रजा और स्कारलेट जल्द से जल्द अपनी जान बचाकर वहां से भागने लग जाते हैं। उन दोनों ने पहले ही इन सारी चीजों का इंतजाम कर लिया था और अब वो दोनों लगातार एक सेफ जगह की तरफ भागने लग जाते हैं। सारी गुफाएं पूरी तरीके से ढह गई थी। स्कारलेट की नसीब अच्छी होती है कि वो रजा के साथ एक सेफ प्लेस पर चली गई थी। दरअसल स्कारलेट के फादर भी एक रिसर्चर थे और वो भी पारस पत्थर की खोज में इन्हीं सारी इराकी गुफाओं में रिसर्च करते थे, पर एक दिन वो कभी लौटे ही नहीं। और अब स्कारलेट कैसे भी करके अपने फादर का सपना पूरा करना चाहती है। अब इस बात को कई दिन बीत जाते हैं। स्कारलेट तो बाहर निकलकर अपनी एक डॉक्यूमेंट्री शूट करने लगी थी। इसमें वो अपने फादर की रिसर्च को कंटिन्यू कर रही होती है। स्कारलेट उस पारस पत्थर के बारे में सभी को बता रही थी जिसकी मदद से कोई भी अमर हो सकता था। हालांकि इस पत्थर को आज तक कोई भी नहीं ढूंढ पाया, सिर्फ इस पत्थर को उसी ने देखा था जिसने इसे बनाया था। बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद स्कारलेट को ये पता चलता है कि इस पत्थर को निकोलस फ्लेमेल नाम के एक साइंटिस्ट ने बनाया था जो 200 सालों पहले मर चुका था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि अगर निकोलस फ्लेमेल के पास उसका पारस पत्थर मौजूद था तब आखिरकार वो मरा कैसे? ये सारे सवाल स्कारलेट को और भी ज्यादा कंफ्यूज कर रहे थे। इसीलिए वो म्यूजियम में चली गई थी जहां पर निकोलस फ्लेमेल का आखिरी अंश बचा हुआ था। निकोलस फ्लेमेल ने एक पत्थर पर कुछ अलग ही लैंग्वेज में लिखा हुआ होता है। ये लैंग्वेज स्कारलेट को कुछ समझ नहीं आती, इसीलिए वो जॉर्ज नाम के अपने एक दोस्त के पास चली जाती है मदद मांगने के लिए। हालांकि जॉर्ज इन सारी चीजों में नहीं पड़ना चाहता था, लेकिन स्कारलेट उसे कहती है कि उसे जल्द से जल्द पारस पत्थर पता करना है और जॉर्ज प्लीज उसकी मदद करे लैंग्वेज को डिकोड करने के लिए। जॉन इतना रिक्वेस्ट करने के बाद जॉर्ज मान जाता है और अब स्कारलेट और जॉर्ज उस लैंग्वेज को मिलकर डिकोड करने लगे थे। तभी स्कारलेट उस पत्थर के ऊपर कुछ नोटिस करती है, जैसे कि वहाँ पर किसी चीज को मिटाया गया है। और अब काफी अच्छे से साफ करने के बाद उन्हें वहाँ पर एक मैप दिखाई देता है। जरूर ये मैप पारस पत्थर का होगा और निकोलस फ्लेमेल ने ये मैप मिटा दिया था, क्योंकि शायद उन्हें इस बात का आइडिया हो सकता है कि आगे चलकर कोई न कोई पारस पत्थर को ढूंढने की कोशिश जरूर करेगा। और अब मैप मिलने के बाद जॉर्ज उसे डिकोड करने लगता है, जहां पर उसे पता चला कि पारस पत्थर का लोकेशन इराक की गुफाओं में नहीं बल्कि पेरिस में है और वहां पर तो नर्क के दरवाजे का भी मेंशन किया गया था।
अब ये सारी चीजें बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती जा रही थी, लेकिन स्कारलेट को कैसे भी करके पारस पत्थर ढूंढना ही था। अब स्कारलेट और जॉर्ज मैप को फॉलो करते करते पेरिस में आ जाते हैं। उन्हें वहाँ पर एक गुफा मिली थी जहाँ पर बहुत सारे कंकाल मौजूद होते हैं। दरअसल कई सालों पहले यहाँ पर एक शहर हुआ करता था जो भूकंप आने के कारण पूरा का पूरा जमीन के अंदर चले गया। अब स्कारलेट और जॉर्ज मैप को फॉलो करते करते अंदर चले जाते हैं, पर तभी उन्हें वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड मिल गया था जो बता रहा था कि तुम लोगों को जो भी चाहिए वो इतनी आसानी से नहीं मिलेगा। और अब वो स्कारलेट को पेपेलियन नाम के एक आदमी से मिलने के लिए कहता है। तब फिर से स्कारलेट जब वो सिक्योरिटी गार्ड के पास जाती है, वो वहाँ से अचानक गायब हो गया था। स्कारलेट इस बात को समझ नहीं पा रही थी कि क्या हो रहा है, लेकिन फिर भी वो जॉर्ज के साथ पेपेलियन नाम के एक आदमी को ढूंढते हुए बार में आ गई थी, जहाँ पर वो पेपेलियन से मिलकर पारस पत्थर के बारे में बात करती है। पेपेलियन कह रहा था कि हाँ, उसे इस बारे में पता तो है और उसने गुफा में बहुत ज्यादा खोजा भी है और अब वो इन सारी चीजों में फिर से नहीं पड़ना चाहता। लेकिन जब स्कारलेट ने ये कहा कि उस पारस पत्थर के साथ बहुत सारा खजाना भी मौजूद है और अगर उन्हें खजाना मिल गया तो उसका 50% तुम रख लो। पेपेलियन ये बात सुनकर स्कारलेट की मदद करने के लिए रेडी हो जाता है और अब अगले दिन पेपेलियन अपनी पूरी टीम के साथ वहाँ पर आ गया था। पेपेलियन के साथ दो और लोग मौजूद थे, यानी कि कैमरामैन को मिला के अब टोटल छह लोग हो चुके थे, जिन्हें जल्दी बहुत ज्यादा डर का एहसास होने वाला था। सभी लोग बहुत ही जोश में उस गुफा के अंदर जाने लगते हैं। उन्हें लग रहा था कि वो पारस पत्थर को बहुत ही जल्द ढूंढ लेंगे। वो सब लगातार गुफा के अंदर जाना स्टार्ट कर देते हैं। तभी उन्हें एक दरार पर कुछ लोग खड़े हुए दिखाई देते हैं जो बहुत ही ज्यादा अजीब बिहेव कर रहे थे। पेपेलियन स्कारलेट और बाकी लोगों को बताता है कि ये लोग इसी तरीके से यहाँ पर आते हैं। किसी को कुछ नहीं समझता कि आखिर ये लोग है कौन। उन पर ध्यान ना देते हुए बाकी लोग आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। पेपिलियन की एक बात बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग थी कि वो जहाँ भी जाता था वो स्प्रे से दीवार पर अपना टैग लिख देता था। और अब पेपेलियन बाकी लोगों को गाइड करता है आगे बढ़ने के लिए। अब उनके पास दो रास्ते थे, एक रास्ता जो बड़ा था और एक रास्ता जो बहुत ही ज्यादा सकरा था। वहाँ पर तो इंसानों के बहुत सारे हड्डियां भी मौजूद थी। सभी लोगों को लग रहा था कि हमें बड़े वाले रास्ते से जाना चाहिए, लेकिन पेपेलियन ने ये बताया कि वो बड़ा वाला रास्ता बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। उसका एक दोस्त उसी रास्ते पर गया था जो अभी तक वापस नहीं आया, इसीलिए उन्हें हड्डी वाले यानी कि सकरे रास्ते से जाना पड़ेगा। स्कारलेट और बाकी सब इस बात से एग्री हो ही नहीं रहे थे, लेकिन पेपेलियन उनसे ज्यादा एक्सपीरियंस था और वो यहाँ पर आया भी था, इसीलिए पेपेलियन की बात मानकर वो सब वहीं सकरे रास्ते से जाने लगते हैं। उन लोगों को तो हिलने की भी जगह नहीं थी, पर तभी भी वो हड्डियों को साइड करते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे। इन्हीं सारी चीजों के बीच बेंजी नाम के एक आदमी को थोड़ी चोट भी लग जाती है, पर वो सब कैसे भी करके उस सकरे रास्ते से बाहर निकल गए थे। लेकिन अब वो लोग नोटिस करते हैं कि उन्होंने जहाँ से स्टार्ट किया था वो वहीं पर आ गए हैं। पेपेलियन कहता है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो सकता। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। तभी पेपेलियन दीवार पर अपना साइन देखता है। पेपेलियन एकदम शॉक हो गया था क्योंकि वो यहाँ पर पहले कभी आया ही नहीं होता, तो फिर आखिरकार उसका ये साइन यहाँ पर बना कैसे? अब स्कारलेट को फोन रिंगिंग की एक आवाज सुनाई देने लगती है। उसे फॉलो करते करते वो लोग एक छोटी सी गुफा में आ गए थे। वहाँ पर बहुत सारे चेम्बर मौजूद होते हैं जहाँ पर जॉर्ज को एक पियानो दिखाई देता है। जॉर्ज बता रहा था कि उसका एक छोटा भाई जो सालों पहले मर चुका होता है, उसके पास भी कुछ इसी तरीके का पियानो था। सिर्फ उस पियानो का एफ की चलता नहीं था।
जॉर्ज ने जब उस पियानो को चेक करना स्टार्ट किया तब उसे पता चलता है कि इस पियानो का भी एफ एट की चल नहीं रहा है, यानी कि ये पियानो उसके भाई का ही था। वहीं दूसरी तरफ स्कारलेट को फोन रिंगिंग की आवाज तब से सुनाई दे रही थी, जिसे फॉलो करते करते वो एक टेलीफोन के पास पहुंच जाती है। स्कारलेट ने जब उस फोन को उठाया तब उसके अंदर से आवाज आ रही थी कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। ये आवाज और किसी की नहीं बल्कि स्कारलेट के फादर की होती है, जो सालों पहले मर चुके थे। तब जाकर स्कारलेट को ये सारी बातें समझ में आ जाती हैं। दरअसल ये एक ऐसी जगह थी जो लोगों के सोच के हिसाब से उन्हें अलग अलग चीजें दिखाई जा रही थी, यानी कि ये जगह काला जादू करके बनाई गई थी। सभी लोगों को थोड़ा डर लगने लगता है कि आगे वो क्या करेंगे। तब जाकर उन्हें वहाँ पर एक आदमी मिलता है जो कई महीनों पहले यहाँ पर रिसर्च करने आया था, लेकिन जॉर्ज और स्कारलेट को समझ नहीं आता कि इतने महीनों तक यहाँ पर कैद रहने के कारण कोई आदमी जिंदा कैसे बच सकता है। और अब वह आदमी स्कारलेट और बाकी सभी को कह रहा था कि उन्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। इसके बाद वो गुफा के अंदर जाने लगता है। सभी लोग लगातार उस आदमी का पीछा करते जा रहे थे और अब वो आदमी एक जगह पर आकर गायब हो गया था जहाँ पर गहरा कुआं मौजूद होता है। स्कारलेट और उसकी पूरी टीम कुएं को आकर देखने लगी थी। वो तो बहुत ही ज्यादा गहरा होता है, लेकिन उनके पास और कोई भी ऑप्शन नहीं था एक्सप्लोर करने के सिवा, इसीलिए वो सब रस्सियों के सहारे कुएं के अंदर उतरने लगते हैं। बहुत सारे लोग इतने पतले से रास्ते से होकर भी नहीं जा पा रहे थे, लेकिन थोड़ी देर में वो कैसे भी करके कुएं को पार कर लेते हैं। अब तो उनका रास्ता और भी ज्यादा सकरा हो गया था, लेकिन अब स्कारलेट के पारस पत्थर पाने की जिद के सामने सभी लोग झुक चुके थे। अब एक गुफा के बहुत ही ज्यादा अंदर जाने के बाद स्कारलेट की पूरी टीम को वहाँ पर एक आदमी की डेड बॉडी दिखाई देती है। पत्थरों के ऊपर अच्छे से देखने पर स्कारलेट को ये पता चला कि ये आदमी और कोई नहीं बल्कि निकोलस फ्लेमेल है। निकोलस ने जरूर पारस पत्थर का यूज किया होगा, इसीलिए उसकी बॉडी वैसी की वैसी ही है। अब पत्थरों पर लिखे गए लैंग्वेज को डिकोड करने के बाद उन्हें एक बात पता चलती है। वहाँ पर लिखा था कि पारस पत्थर तक पहुँचने के लिए अंधेरे में रोशनी का पीछा करना पड़ेगा। तभी सारे लोग अपनी लाइट्स बंद कर देते हैं। स्कारलेट ने देखा कि पानी के अंदर से कुछ रोशनी चमक रही है और जब स्कारलेट और उसकी पूरी टीम पानी से होते हुए दूसरे रास्ते से बाहर निकलते हैं तब उन्हें वहाँ पर खजाने का एक बहुत ही बड़ा ढेर मिल गया था। सभी लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और अब थोड़ी देर उसी चैम्बर में ढूंढने के बाद स्कारलेट को दीवार पर लगा हुआ वो प्रीशियस पारस पत्थर मिल जाता है। जॉर्ज और पपेलियन तो खुश हो गए थे क्योंकि वो अमीर बनने वाले हैं, पर आखिरकार उन्हें पारस पत्थर इतनी जल्दी कैसे मिल गया, यही बात स्कारलेट बार बार सोच रही थी। वहाँ पेपेलियन और जॉर्ज ने मिलकर खजाने का दरवाजा खोल दिया था। तभी वहाँ पर बहुत सारे बड़े बड़े पत्थर गिरना स्टार्ट हो गए थे, यानी कि ये सारी चीजें एक ट्रैप थी जिसे कि वो लोग समझ नहीं पाए। और अब उन सारी चीजों के बीच कई लोग बहुत ही ज्यादा घायल होते हैं। स्कारलेट ने तुरंत पारस पत्थर बाहर निकाल दिया और उसे अपने घायल हुए दोस्तों की चोटों पर लगा दिया, जिससे कि सारे चोट ठीक हो जा रहे थे। इन सारी चीजों से स्कारलेट को ये बात तो कंफर्म हो जाती है कि पारस पत्थर की थियरी सही है। इसके बाद वो सब लगातार आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। दीवार पर लिखे गए कुछ सिंबल्स को पढ़ने के बाद स्कारलेट और जॉर्ज को ये पता चला कि उन्हें नर्क के दरवाजे से होकर जाना ही पड़ेगा, इसके अलावा और कोई भी रास्ता था नहीं, इसीलिए उन्हें मजबूरन बहुत ही पतले रास्ते से आगे बढ़ना पड़ता है।
एक जगह पर आने के बाद उन्हें वही आदमी दिखाई दिया था जो उस गुफा में बच गया होता है। वो जैसे ही उस आदमी के पास जाते हैं देखने के लिए, तभी उस अनजान आदमी ने पेपेलियन के एक मेंबर को मार दिया था। वो तो एकदम पागलों जैसा सभी पर अटैक करने लग जाता है। इस बात से स्कारलेट और बाकी लोगों को पता चला कि ये सारी चीजें एक ट्रैप हैं। वो आदमी जिसने पेपेलियन के मेंबर को मारा था वो जिंदा ही नहीं है और अब वो सब अपनी जान बचाकर लगातार दूर भागते रहते हैं। उनके तीन साथी इसी तरीके से मारे गए थे। जॉर्ज को तो लगातार अपने मरे हुए भाई के विजन्स आने लगे थे। उसे चारों तरफ अपना भाई दिखाई देता है, लेकिन स्कारलेट ने जॉर्ज को समझाया कि ये सारी चीजें रियल नहीं है। इसके बाद वो लोग बिना किसी चीज पर ध्यान दिए हुए आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। चलते चलते वो लोग एक ऐसी जगह पर आ गए थे जहां पर कार जल रही होती है। जॉर्ज और बेंजी जैसे ही उस कार के पास जाते हैं तभी उसके अंदर से कुछ अनजान आत्माएं बाहर निकलकर हमला करने लग गई थी। उन आत्माओं ने तो डायरेक्टली पेपेलियन को पकड़ लिया था, जो लगातार उसे जमीन के अंदर खींचते जा रही थी। जॉर्ज और स्कारलेट तो लगातार उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब पेपेलियन की जान चली जाती है। स्कारलेट, जॉर्ज और बेंजी कैसे भी अपनी जान बचाते हैं और वहां से निकल जाते हैं। पर अब किसी ने जॉर्ज के गले पर भी वार कर दिया था, जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा घायल हो जाता है। स्कारलेट ने जब पारस पत्थर की मदद से जॉर्ज के घाव को ठीक करने की कोशिश की, तब उसका घाव हील ही नहीं हो रहा था। स्कारलेट समझ जाती है कि ये पत्थर नकली है, इसीलिए स्कारलेट ने तुरंत जाकर उस पत्थर को अपनी जगह पर लगा दिया था और अब वो असली पत्थर को वहां पर ढूंढने लगी थी। तभी उसे दीवार पर लगी हुई एक गोल्डन कलर की चीज दिखाई देती है, जिसमें कि वो अपना चेहरा देख रही थी और तब जाकर उसे एक डार्क रियलिटी पता चलती है कि पारस पत्थर जैसी कोई चीज मौजूद ही नहीं है। ये सारी चीजें एक जाल थी उन सभी को फंसाने के लिए। इसीलिए स्कारलेट तुरंत अपने दोस्तों के पास चली जाती है और यहाँ से बाहर निकलने का प्लान बनाती है, लेकिन उन्हें कोई भी रास्ता दिखाई नहीं देता। अब स्कारलेट पता नहीं क्यों जॉर्ज और बेंजी से लगातार यही कह रही थी, हमें यहाँ से निकलने के लिए अपने पापों को कबूल करना पड़ेगा। तब जाकर सबसे पहले स्कारलेट ये कहती है कि वो काम के सिलसिले में अपने फादर से बहुत ही ज्यादा दूर रहती थी, इसीलिए ख्याल ना रखने की वजह से उसके फादर मारे गए थे। वहीं जॉर्ज ने ये कबूल कर लिया था कि उसका छोटा भाई उसी की वजह से मारा गया था। वहीं बेंजी ने ये कन्विंस कर लिया होता है कि उसका एक नाजायज बेटा है जिसे कि उसने अभी तक अपनाया नहीं। ये बातें बोलने के बाद उनके सामने एक गड्ढा आ जाता है जिसके अंदर वो तीनों लगातार गिरने लगते हैं और अब कई मिनट्स तक इसी तरीके से गिरते रहने के बाद वो सब एक मैनहोल से बाहर निकल गए थे जो कनेक्ट होता था पेरिस की सिटी के बाहर। वो तीनों जल्द से जल्द निकलकर चैन की सांस लेते हैं और अब उन्हें यह एहसास हो गया था कि उन्होंने बहुत ही बड़ी गलती की। पारस पत्थर जैसा कोई चीज होती ही नहीं। स्कारलेट को भी अपना सबक मिल गया था और अब वो अपनी डॉक्यूमेंट्री में ये सारी चीजें इंक्लूड करती है, जिससे कि रिसर्चर्स को बहुत ही ज्यादा फायदा हुआ था। और इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो गई थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना, तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, सी या।